हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं Achivementinall. मैं हूं आपके साथ नम्रता। आज है शुक्रवार और ये सुबह के साढ़े नौ लगभग बज रहे हैं। मैंने पूजा का बर्तन धो लिया है और खाना पीना सब कुछ मेरा बन के रेडी हो गया है। पहले मैं लाइट जला लेती हूँ और यहाँ पर देखेंगे मैंने आ, खाना वाना बना लिया है, सब कुछ धो लिया है। और खाना में मैंने बनाया था आलू और बोड़ा की सब्ज़ी, आलू बोड़ा टमाटर की सब्ज़ी, चावल और मूंग की दाल। अभी मैं लगातार मूंग का ही दाल बना रही हूँ और अभी मैंने कोई व्रत कथा नहीं किया है। सुबह ही करना था मुझे उठकर, लेकिन आज चूँकि मैंने आपको बताया है मंगलवार और शुक्रवार को मैं वाशरूम वगैरह भी साफ़ करती हूँ, तो ये रोटी भी मैंने बना लिया था इनको टिफ़िन देने के लिए। और दो चार रोटियाँ रख लेती हूँ, बाबू दिन भर में जो भी खाए। और जो ये रात में सब्ज़ी लाए थे वो सब्जियाँ हैं। और मैंने गैस वगैरह सब कुछ पोंछ लिया है और पूजा का बर्तन भी धो लिया है। तो अब मैं जाऊंगी वाशरूम वगैरह क्लीनिंग करने। सारा बर्तन भी धो लिया है मैंने। और यहाँ पर मुझे ये पोछा बकेट और डस्टबिन, वाशरूम में भी ब्लीचिंग पाउडर, हार्पिक वगैरह डाल दिया है। और यहाँ बाहर के सिंक में भी डाल दिया है, क्योंकि अभी ये सब साफ़ सफाई उनसे नहीं हो पाएगा। अभी तुरंत रिसेंट में उनका ऑपरेशन हुआ है और ब्लीचिंग पाउडर डाला था, लेकिन ये वॉशिंग पाउडर वॉशिंग मशीन में इतना पानी भर गया कि वो सारा पानी वाशरूम चला गया था, पूरा पाउडर जमा हो गया था। तो सवेरे तो मैं उठी थी आज छः बजे, लेकिन चूँकि इन्होंने कहा कि मैं साढ़े आठ बजे निकल जाऊंगा, साढ़े आठ से नौ बजे तक। तो अब इतना जल्दी पूजा में एक घंटा लग जाता है कम से कम। और यहाँ पर मैं नहा कर आ गई हूँ और जा रही हूँ बालकनी। और मौसम ऐसा किया है कि धूप तो निकला ही नहीं है। और यहाँ मैं बालकनी में अपने बाल को मतलब सुखा रही हूँ। हर फ्राइडे को धोती हूँ। पहले तो मेरा बाल काफ़ी बड़ा था, अगर आप लोगों ने पिछला ब्लॉग देखा होगा तो, लेकिन अब तो मैंने बाल को कटवा लिया है। और आ, मैंने सोचा एक डेढ़ घंटा लग जाएगा वाशरूम वगैरह साफ़ करने में और एक डेढ़ घंटा पूजा में लग जाएगा, तो नौ बजे तक फिर खाना भी बनाना है, एक डेढ़ घंटा खाना बनाने में लग जाएगा। तो इसीलिए मैंने सोचा कि अब मैं पहले पहले इनको ऑफिस भेज ही देती हूँ, फिर मैं लगूँगी अपने पूजा पाठ में, अपने अगले काम में। तो यहाँ मैं नहा कर आ गई हूँ, अपने बाल को सीधा कर रही हूँ। और ये सिंदूर मम्मी दी थी, ब्रांडेड तो नहीं है लेकिन कॉस्टली है, अस्सी नब्बे रुपया में दिया है। और यहाँ पर मैंने सिंदूर लगा लिया, काजल पहन लूँगी और थोड़ा लक्मे वाला क्रीम लगा लूँगी, बिंदी लगा लूँगी। और आ, मतलब आप समझ सकते हैं साढ़े नौ बजे से मैंने किचन में आपको दिखाना शुरू किया और नहा कर आते आते ग्यारह बज गए थे, क्योंकि एक डेढ़ घंटा तो लगना ही था सारे चीज़ को साफ़ करना, धोना, पोंछना। तो यहाँ पर मैंने एक बिंदी लगा लिया है और अब मैं आपको सीधे लेकर चलूँगी अपने किचन। किचन में चूँकि बर्तन पूजा का रखा है और यहाँ पर मैं इस तरह से बाल अभी पूरा भींगा है। अब चलिए किचन, किचन में मैंने बर्तन धोकर रखा है और सारा चीज़ इसीलिए मैंने पूछ लिया ताकि मैं नहा कर आऊँ तो फिर मुझे कुछ करना ना पड़े। और ये खिड़की के शीशे से रोशनी आ रही है। तो यहाँ पर मैं किचन आई तो काम तो बोलता है, आप मेरे पास आओ तो काम तो करना ही है। तो मैंने सोचा चलिए कि किचन का वो सारा चीज़ गैस का मैं लगा देती हूँ स्टैंड वगैरह और सारा बर्तन ले लिया। यहाँ पर ऊपर में मैं बर्तन का टोकरी रख दूँगी, जिससे कि सारा पानी गिर जाएगा और फिर मैं बाद में सारे बर्तन को लगा दूँगी। यहाँ पर मैं सारे तस्वीर को पोंछ कर फिर मुझे याद आया कि मैंने अभी आम का पल्लव नहीं तोड़ा है। चलिए अब मैं आपको छत पर लिए चलती हूँ। तो यहाँ पर मेरा बेटा आ गया है गेट खोलने के लिए, लेकिन इससे खुल नहीं रहा था। तो ये इधर सब टीवी वगैरह का डब्बा साइड में रखा रहता है। मौसम इतना अच्छा किया था कि आप भी देखेंगे तो मन एकदम खुश हो जाएगा। ऐसा जो मौसम होता है तो यहाँ पे आपका मन भी चिड़चिड़ा नहीं रहेगा। और कुर्ती मैं आपके साथ कुछ कुर्तियाँ जो मैंने लिया था, आप लोगों को बताया था, शेयर करना था मुझे, जो कि शेयर नहीं कर पा रही हूँ, वो सारी कुर्तियों को फिट करवाना पड़ेगा, फिटिंग के बाद ही करना पड़ेगा, करवाना क्या पड़ेगा, मैं तो खुद सारा काम करती हूँ। तो यहाँ पर मैं आम का पल्लव तोड़ने के लिए आ गई हूँ। और ये सारे कपड़े मेरे नहीं हैं, किसी और के हैं। मेरे बच्चे के तो इतने बड़े बड़े शर्ट भी नहीं अभी आते हैं। तो यहाँ पर मैंने आम का पल्लव तोड़ लिया है। और आप लोगों में से जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, वो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। देख देख ही रहे हैं कितनी अच्छी हवा चल रही है। तो यहाँ पर मेरा पूजा शुरू हो गया है आम का पल्लव लगा के मैं यहाँ पर पूजा कर रही हूँ। कई लोग बोलते हैं आम का पल्लव नहीं लगाना चाहिए, कई लोग बोलते हैं लगाना चाहिए, लेकिन अगर आप बुक देखेंगे शुक्रवार के व्रत कथा का तो उसमें भी आप देख रहे हैं सामने में मैं अभी कथा पढ़ रही हूँ, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कलश पर आम का पल्लव लगा हुआ है। तो श्रद्धा आपके अपने मन में होनी चाहिए। तो पूजा पाठ करते करते मुझे लगभग साढ़े ग्यारह हो गया था, साढ़े ग्यारह बजे मेरा पूजा कंप्लीट हुआ। पूजा कंप्लीट होने के बाद अब मैं यहाँ किचन आई हूँ। एक दो बर्तन मेरा गिर गया था टोकरी से, सबको मैंने उठा कर रख लिया। और यहाँ पर मैं अभी मुझे मूंगफली बिल्कुल भी खाने का मन नहीं है, तो मैं यहाँ पर मखाना भूंज लूँगी पहले मखाना, और जो कुछ खीरा शाम में ये लाए हैं तो खीरा मैं काट लूँगी जब तक मखाना फ्राई होगा। और आप लोगों को पता है एक काम के साथ मैं दूसरा काम करती हूँ। अब तो महीने का लास्ट में चल रहा है, सामान वगैरह भी लाना है। और यहाँ पर देखिए मैं पूजा करने के समय सलाई बहुत ढूंढ रही थी, मुझे बिल्कुल नहीं मिल रहा था। मुझे लगा कि अब सलाई है ही नहीं, लेकिन अभी किचन आई तो सलाई मिला, तो वही मैं अपने बेटे को दिखा रही थी, देखो बेटा यहाँ पे सलाई है। यहाँ पर मैंने मखाना उतार लिया है, घी रख लिया है और मखाना फ्राई करूँगी, तब तक मैं खीरा कट कर लूँगी। और खीरा जब भी आप कोई व्रत करते हैं तो खीरा में आप कभी चीनी मिलाकर खाइएगा, जिस तरह आप नमक मिलाकर खाते हैं उस तरह चीनी मिलाकर खाइएगा, आपको इतना स्वादिष्ट लगेगा कि आप खाकर मुझे ज़रूर कमेंट्स करिएगा। और यहाँ पर मैं खीरा कट कर लूँगी। और सारे कपड़े को मैंने, सारा कपड़ा तो नहीं, अभी तो सारा ड्रायर में ही है, कुछ बालकनी में डाल दिया क्योंकि मुझे ये पूरा पता है कि आज तो बारिश होगी। और यहाँ पर मैंने मखाना निकाल लिया है और इतनी मतलब हालत ख़राब लग रही थी, आप समझ सकते हैं, बारह बज गया था ये मखाना वगैरह सारा चीज़ फ्राई करने में। इतना लेट तक लगता था पहले जल्दी से चाय पी लूँ, लेकिन खाली पेट चाय भी नहीं ही पीती हूँ मैं, इससे मैं बचती हूँ। यहाँ पर मैं चीनी दे रही हूँ खीरा में ऊपर से। और मेरा बेटा भी बोल रहा था कैसे खीरा और चीनी वाला खाओगी माँ, उसने खाया तो उसे भी इतना टेस्टी लगा।
चींटी से इतनी परेशान हूँ कि ये कपूर और मरीच रखा है चीनी के इस डब्बे में, जिससे कि चींटी ना लगे, और सच में इसमें चींटी नहीं लगा है।
और सच में ये ट्रिक लक्ष्मण रेखा तो है ही, लेकिन कपूर वगैरह भी डाल दीजिएगा तो चीनी चींटी नहीं आती है। और यहाँ पर मैंने वो खा लिया है मखाना वगैरह, मैंने खा लिया है मखाना खीरा। और थोड़ा सा लग रहा था कि लेट जाऊँ, लेकिन अगर लेट जाती तो फिर लेट ही जाती, इसी तरह सोफ़ा सब रह जाता। तो बाबू बॉर्नविटा बार बार मांग रहा था, लेकिन आज दूध वाले ने दूध ही नहीं दिया है। बारह एक बजने को चले, लेकिन उन्होंने दूध नहीं दिया है। तो मैंने सोचा कि यहाँ पर मैं पहले सोफ़ा वगैरह ठीक कर लेती हूँ, तब मैं चाय बना कर लाऊँगी तो बैठ कर आराम से पीऊँगी। इसीलिए मैंने यहाँ सोफ़ा वगैरह ठीक कर लिया, क्योंकि सुबह तो एक बार करती हूँ, लेकिन फिर दिन भर में इसी तरह हो जाता है, बैठ के खाना पीना खाना बैठे इसी पे लोग बैठते हैं तो अक्सर तो हो ही जाता है। तो अभी तो पंखा भी चलाने की ज़रूरत नहीं, इतनी तेज़ हवा चल रही है। तो यहाँ पर अब मैं किचन आ गई हूँ चाय बनाने के लिए, और जब तक मेरा चाय पकेगा या जब तक चाय पकेगी तब तक मैं सारे बर्तन को लगा दूँगी। छोटे छोटे बर्तन जो होते हैं, कटोरी सब, उसमें पानी जमा रह जाता है, तो उसको मैं उसी में छोड़ दूँगी और सारे बर्तन को मैं लगा दूँगी। अब यहाँ पर मैंने चाय चढ़ा दिया है और एक एक करके सारे बर्तन को मैं लगा रही हूँ। लगातार मैं वेट कर रही थी कि हम दूध अब आ जाए, दूध अब आ जाए, लेकिन बहुत इंतज़ार किया, एक बजे तक, डेढ़ बजे तक। फिर मैंने इनको फ़ोन किया, ये दूध और दूध वाले का क्या है, जब फ़ोन भी करिएगा तो वो उठाएगा नहीं कॉल। और यहाँ पर मेरी चाय बन गई है, अब मैं जाऊँगी चाय लेकर गेस्ट रूम, वहीं पर मैं चाय पीऊँगी। और मैंने इधर से क्रॉस होते हुए देखा, मैंने सोच लिया है कल से तो मैं इसका भी, इसको भी बंद करा दूँगी, चाहे मुझे जहाँ से भी लेना पड़े। और यहाँ पर मैं पानी पी रही हूँ। मैंने क्रॉस होते देखा, लेकिन उसने दूध मुझे नहीं दिया। कई घरों को उसने छोड़कर कल ऐसा किया है। और यहाँ पर मैं आ गई हूँ, मेरा बेटा गेम देख रहा है। आते ही मुझसे बोला कि मुझे प्यार कर दो बिट्टू, मुझे प्यार कर दो। तो आज मैंने ही इसको पकड़ लिया कि आज आप ही मुझे प्यार कर दो, तो प्यार कर रहा है मुझे।
दो अगस्त से इसका भी एग्ज़ाम है। क्वेश्चंस तो घर ही आ जाएगा, लेकिन वही है, इतना आ जाता है आपका सिलेबस कि बस अब टीचर क्या आप लगे रहिए बच्चों के पीछे। काम तो इतना हो जाता है कि पूछिए मत। और कुछ लोग थे अगल बगल में, कुछ लेडी थी, वो बोल रही थी कि एक दो आ, मेरा डिज़ाइनर ब्लाउज आप बना दीजिए, बेशक आप आठ दस दिन का समय ले लीजिए। और मैंने कहा अच्छा देखती हूँ, क्योंकि मैं किसी को नहीं नहीं बोल सकती हूँ। और एजुकेशनल चैनल पर भी मेरा वीडियो नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है ये आपको पता चल जाएगा। और अब मैं जा रही हूँ बालकनी, वहाँ से फ़्लाइट एक गुजर रही थी, मैंने वो तो शूट नहीं किया, लेकिन हवा इतनी अच्छी चल रही थी, आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आ गई और चाय पीते पीते ही इतना बड़ा पक्षी, इतना बड़ा पक्षी था कि वीडियो में पता नहीं आपको कितना बड़ा दिखेगा, लेकिन इतना बड़ा उसका चोंच था कि देख के मैं अभी तो मैं इसी तरह से हवा चल रही है, आप देख ही रहे हैं, बहुत ज़्यादा मन लग रहा था। शुक्रवार को, शुक्रवार का पूरा दिन इतना अच्छा मौसम किया था कि पूछिए मत।
क्या है ज़मीन में? हल्ला मत करो, भाग गया भाग गया भाग गया।
और ये देखिए आप लोगों को मैं दिखाती हूँ पक्षी, बहुत ही बड़ा था। मैं प्रयास करूँगी बिल्कुल जूम करके दिखाने की।
हल्ला मत। तो इतना इतना बड़ा पक्षी है, मैं आपको दिखाने का प्रयास करती हूँ।
मैं चाय रखती हूँ।
देखिएगा नीचे, ये देखिए।
ये देखिए, ये पता नहीं कोई कीड़ा वगैरह ढूंढ रहा है कि क्या, बहुत ही बड़ा इसका चोंच था, मतलब कि हम लोग देख के डर गए थे। मैं इतना ही आपको दिखा सकती हूँ, लेकिन ये पक्षी वाकई बहुत बड़ा था। और इसके बाद पक्षी नीचे में कुछ कुछ कीड़ा मकोड़ा खा रहा था। मैं बालकनी में ही खड़ी होकर के चाय पी रही थी। अभी वो भी आप देखिएगा, इतनी तेज़ी से मेरे बगल से होते हुए वो उड़ा है वो पक्षी। अगर मान लीजिए वो मुझे चोंच लगा देता तो आज तो मेरी खैर नहीं थी, बिल्कुल खून निकाल कर ही दम लेता। ये देखिए, बिल्कुल पास से क्रॉस किया, पूरा कैमरे में नहीं आ पाया।
हेलो, कैसे हैं आप सब? आज दूध वाला आया ही नहीं है, अब तो मुझे मार्केट जाना होगा। इच्छा तो नहीं थी जाने की, और इतनी अच्छी ठंडी ठंडी हवा चल रही है, आज तो धूप भी नहीं निकला है, आप देख रहे होंगे मेरे बाल भी उड़ रहे हैं और पीछे भी हवा चल रही है। मतलब थोड़ा धूप निकलता है, थोड़ी सी हवा चलती है, थोड़ा धूप निकलता है, थोड़ी सी हवा चलती है। तभी तो मार्केट निकलना पड़ेगा दूध के लिए। देखती हूँ अब क्या कुछ ले पाती हूँ। मुझे चूड़ियाँ कई कलर की लेनी थी और कुछ आप लोगों के साथ आज सो, सोचा था सूट शेयर करना है मुझे, लेकिन अभी अब तुरंत मार्केट जाऊँगी तो देखती हूँ। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे आगे।
यहाँ पर मैं मार्केट के लिए निकल निकलने ही वाली थी कि मुझे लगा पूरा तेज़ बारिश होगी, क्योंकि पूरा अंधेरा हो गया था। आप देख रहे हैं हवा कितनी तेज़ चल रही है। तो मैंने सारे कपड़े को मैं सोची, मैंने सोचा मैं उठा लेती हूँ, और जो डस्टबिन वगैरह साफ़ किया था उसको भी मैंने सोचा साइड में रख देती हूँ, जिससे कि वो भीगे नहीं। पर्दा को साइड कर देती हूँ, गेट तो लगा कर जाना ही है। और इन सारी चीज़ों को जो मैंने धुला था इसको मैंने उल्टा कर रख दिया है और अब मार्केट के लिए निकल पड़ी हूँ।
देखती हूँ, अब तो सबसे पहले तो दूध लाना ज़रूरी है क्योंकि दूध उसने दिया ही नहीं और कल तो मैं दूध बंद कर ही दूँगी। काफ़ी मुझे आज गुस्सा लगा। अगर वो इधर से क्रॉस नहीं करता, फिर वो बोलता कि तबीयत ख़राब है या फिर और किसी लोगों को नहीं देता, फिर बोलता कि तबीयत ख़राब है तो मैं मानती और ये देखिए, ये मेरा बेटा सुशांत सिंह के घर की तरफ़ चला गया है और ये जो देख रहे हैं ऑरेंज ऑरेंज, यही सुशांत सिंह का घर है, ये जो काला गेट है, यही उनका घर है। तो बिल्कुल हम लोगों के घर के पास ही है। तो अब हम लोग दुकान चलते हैं। मुझे इतना वीकनेस लग रहा है, मैंने सोचा सबसे पहले मैं रसगुल्ला खाऊँगी अगर मार्केट में मिलेगा। और ये पिंक वाला फूल देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और मैं यहाँ पर आई हूँ, रसगुल्ला तो मैं खाने आ गई, लेकिन रसगुल्ला गर्म था तो मुझे अच्छा मुझे लगा अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि गुलाब जामुन थोड़ा गर्म अच्छा लगता है, ये कच्चा रसगुल्ला उतना अच्छा नहीं लगता। तो मैंने एक टेस्ट किया, बाकी मैंने पैक करवा लिया दस पीस। और वहाँ से जब वापस आने लगी सामान लेकर के तो मैं मंदिर आ गई क्योंकि सोमवार को मैं मंदिर नहीं आ पाई थी, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। तो मैंने सोचा आज भी मेरा व्रत ही है तो मैं आज ही आ जाती हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा ये लड़का या जो भी कहिए कितना अच्छे, कितने अच्छे तरीके से ये ओम लिख रहे हैं। और ये दुर्गा माँ का मंदिर है, मंदिर बहुत ही अच्छा है और बिल्कुल हम लोग के मोहल्ले में है जहाँ हम लोग रहते हैं, इतना अच्छा मोहल्ला है। और यहाँ पर मैं सामान लेकर वापस हो रही थी तो मैं कम से कम पंद्रह मिनट यहाँ पर बैठी रही क्योंकि मैंने एक रसगुल्ला खा लिया था। मैंने सोचा ठीक है अब बाद में खा ही लिया है तो घर पहुँच के कुछ खाएँगे पिएँगे तो यहाँ से सीधे घर चलेंगे और यहाँ पर देखेंगे जो जो सामान मैंने लिया है। ये भी अपने मन से बहुत सारा बिस्किट वगैरह उठा लिया था, कुछ हरी सब्ज़ियाँ मैंने ली थी क्योंकि मैंने देखा कुछ ताज़ी ताज़ी हरी सब्ज़ियाँ आई थी, परवल और परोल वगैरह तो वो सब मैंने ख़रीद लिया है और कुछ सामान ये है पॉलीथीन में। तो अब मुझे भूख तो लगी है क्योंकि एक रसगुल्ला मैंने खाया है तो थोड़ा सा मैं मूंगफली फ्राई कर लूँगी। मूंग क्योंकि मुझे चाय पीनी है, बिल्कुल आज थका थका सा तबीयत लग रहा है क्योंकि बारह एक बजे अगर पहला डाइट आप लीजिएगा तो आप बिल्कुल आपको थका हुआ पूरा दिन महसूस होगा। तो यहाँ पर देखें ही मेरा बेटा कितना बिस्किट अपने से अंदर घुस के लिया था। तो कुछ लोग दुकान में बोल रहे थे, चूँकि शाम का समय था तो बोल रहे थे दूध फट गया है, इसीलिए पहले मैंने एक किलो गर्म किया, देख लेती हूँ फटता है या नहीं, लेकिन दूध नहीं फटा था। यहाँ मैंने सारे सब्जियों को धुल लिया है और यहाँ पर आ, मैं थोड़ा सा मूंगफली फ्राई कर लेती हूँ और मूंगफली खाने के बाद मैं फिर शाम का चाय पीऊँगी और उसके बाद मैं आधा एक घंटा लेटूँगी, फिर मैं किसी दूसरे काम में लगूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आज भी आपने एंजॉय किया होगा। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में डियर, बने रहिए इस चैनल के साथ। Bye bye dear, bye bye, love you all. अपना ध्यान रखिएगा।